सो, नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं Agri School Farm के यूट्यूब चैनल में। और हमारे साथ आज विष्णु जी बिरला हैं जो अपनी कंपनी लाइन में भी अच्छा काम कर रहे हैं और साथ में किसान भी है, अपने खेती में भी वो काम करते हैं। आज जो हमने टॉपिक लिया है वो मिर्ची के फुटाव और मिर्ची की ग्रोथ के बारे में हमने टॉपिक लिया है। इस टॉपिक पर पूरी चर्चा करेंगे कि मिर्ची में कैसे फ्रूट फ्लावरिंग प्लस उसकी फ्रूटिंग पर बात होंगे। तो हमारे साथ है विष्णु जी, बहुत स्वागत है विष्णु जी आपका।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं विष्णु बिरला। जैसे कि आप देख रहे हैं, मिर्ची में फुटाव के लिए हम बात करने जा रहे हैं। मिर्ची में फुटाव के लिए प्राइमरी स्टेज में आप इसमें फर्टिगेशन को ध्यान दीजिए, उसमें फर्टिगेशन ज़रूरी है।
कम लगा। हम्म, फर्टिगेशन की बात ये कर रहे हैं, मतलब जो भी आपका शेड्यूल है खाद में, मिर्ची में सबसे ज़रूरी ये होता है कि जब हम इसको ड्रिप में लगाते हैं तो फर्टिगेशन बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये आपको बताएंगे कि फर्टिगेशन में क्या-क्या ये टेक्निकल इन्होंने दिया है, कब कब दिए हैं, कितने दिन के अंतर पे दिए हैं। बताएं सर फर्टिगेशन पे।
मैंने फर्टिगेशन पहले एफएमसी का पिक्सल दिया है, जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, जिसमें दो ट्राली गोबर की खाद के बराबर कार्बन है उसमें, उसको दिया, जिससे मेरे को अच्छा फुटाव मिला, अच्छी ग्रोथ मिली। और उसके बाद मैंने पाँच पचपन सत्रह का चलाया है ड्रिप इरिगेशन में।
पाँच पचपन सत्रह एन पी के है इसमें।
हाँ, एन पी के है प्लस माइक्रो न्यूट्रिएंट है। ये महिंद्रा समिट का आता है, इसका भी बहुत शानदार रिजल्ट मिला। आप देख रहे हैं ये ग्रोथ उससे ही मिला है मेरे को।
हम्म, हम्म। आता मतलब इस तरह से आपने किया, इसमें आपने कोई टॉनिक वॉनिक का भी स्प्रे या कुछ ड्रिप में दिया है क्या आपने?
न इसके अलावा टॉनिक मैंने ड्रिप में ना दिया है, ना स्प्रे में दिया है, केवल फिर इंसेक्ट का स्प्रे किया है, उसके बाद कुछ नहीं दिया है।
ये क्या बताया आपने? सत्रह पाँच पचपन सत्रह, पाँच पचपन सत्रह आपने इसमें कितनी बार दिया है?
पाँच पचपन सत्रह
मतलब हम्म,
एक ही बार दिया है, दस किलो चलाया मैंने तीन एकड़ पे।
अच्छा, मतलब तीन एकड़ है तो आपने उसमें दस किलो चलाया।
हाँ, दस किलो चलाया। और पिक्सल का मैंने दो लीटर पर एकड़ के हिसाब से चलाया था, छः लीटर तीन एकड़ पे चलाया है।
अच्छा, और जो आपने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात बताई तो वो आपने इसके ऊपर कितना चलाया? माइक्रोन्यूट्रिएंट कौन सा है?
माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी नहीं, अभी अभी नहीं चलाया है इसमें, अभी इसमें कुछ भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दिया है, अब इस पर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का ही नंबर है।
अभी अभी नहीं चलाया। हम्म,
आप
तो अभी ये इसकी कितने दिन हो गए हैं मिर्ची की पूरी एज बताइए आप।
ये बासठ रोज का हो गया है, मतलब उन्नीस जून का ट्रांसप्लांटिंग है, आज बासठ रोज का हो चुका है।
अच्छा, बासठ। तो नेक्स्ट फर्टिगेशन क्या लेने वाले हैं अभी? अभी अपन देखें तो फ्रूटिंग आपकी बहुत अच्छी नज़र आ रही है। नेक्स्ट फर्टिगेशन क्या आपका प्लान है अगले दो चार दिन में?
पहले इसकी पिकिंग होगी, ग्रीन chilli picking होगी, उसके बाद चौदह अड़तालीस का फर्टिगेशन होगा।
अच्छा, मतलब पहले आप picking चौदह अड़तालीस का।
हाँ, चौदह अड़तालीस।
चौदह अड़तालीस क्या है ये? चौदह अड़तालीस एन नाइट्रोजन फास्फोरस।
नाइट्रोजन फास्फोरस है, कॉम्पो का प्रोडक्ट है।
हम्म, मतलब कॉम्पो एक कंपनी है क्या?
हाँ, कॉम्पो एक्सपर्ट एक कंपनी है।
तो कितना डोज लगेगा चौदह अड़तालीस का अगर हम देना चाहें तो अपने खेत में एक किसान?
तीन किलो पर एकड़, पर एकड़ से अभी करना है इसमें फर्टिगेशन।
तीन किलो पर एकड़। तो एक ही बार करना है या इसको बढ़ा
अल्टरनेट पे लेना है, जैसे भी अपन को प्रोडक्शन अपने ग्रीन chilli या रेड chilli तोड़ा है, उसके बाद आप कीजिए उसका ड्रिप इरिगेशन कीजिए, प्रोडक्शन बढ़ेगा।
बढ़ेगा? मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे तुड़ाई हो उसके जस्ट बाद आपको चौदह अड़तालीस देना है।
हाँ, चौदह अड़तालीस का ड्रिप इरिगेशन करना है।
ड्रिप इरिगेशन मतलब ड्रिप में घोल के।
हाँ हाँ
बाकी आप इसमें सल्फर या मैग्नीशियम कुछ देते हैं? सल्फर से भी क्वालिटी बनती है मैंने सुना है।
हाँ, सल्फर सल्फर देते हैं, लेकिन अभी क्या है वो स्टेज नहीं है सल्फर की, अब आएगी तो अपन स्टेज उसको दे देंगे।
अच्छा, कौन सी स्टेज पे डलता है सल्फर? एक तो शुरू में भी डलता है या भाई जैसे अभी मिर्ची आ रही है इस स्टेज में डलता है, या इसकी क्वालिटी बढ़ाने के लिए सल्फर या हरापन लाने के लिए सल्फर?
ये ये ठंड के लिए लेंगे अपन, मतलब जैसे विंटर स्टार्ट होगा तभी लेंगे, क्योंकि वो गर्मी पैदा करता है, प्लांट के लिए गर्मी उत्पन्न करेगा,
अच्छा, मतलब जब अच्छा, तो मतलब अभी ठंडी में हम उसको प्रॉपर।
यूज़ करेंगे।
बाकी कुछ कैल्शियम नाइट्रेट भी देते हैं कहीं कहीं मैंने देखा है, तो आपने अभी यूज़ किया है कैल्शियम नाइट्रेट?
हाँ हाँ देते हैं ना, कैल्शियम नाइट्रेट अभी नहीं यूज़ किया है अपन ने।
तो मतलब करेंगे अभी नहीं तो उसका कुछ बेनिफिट?
हाँ, अभी मैं करूँगा जीरो जीरो पचास का, क्योंकि मेरे पास ये फ्रूट का साइज के लिए जीरो जीरो पचास का करूँ, उसके बाद ग्रीन chilli तुड़ाई होगी।
अच्छा, जीरो जीरो पर मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि जब तुड़ाई होगी तो जीरो जीरो पचास का आप वाटर सॉल्युबल करेंगे तुड़ाई से पहले।
पहले हाँ वाटर, हाँ
तो क्या है ये जीरो जीरो पचास, इसमें क्या?
पोटास है फिफ्टी परसेंट, एनपीके का ये है जीरो जीरो पचास, फिफ्टी परसेंट होता है पोटास उसमें।
अच्छा, पोटास होता है। तो पोटास भैया इन्होंने भैया सर ने बताया कि अगर आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए तो तोड़ने के कितने दिन पहले पोटास देना चाहिए?
पाँच पाँच से छः रोज़ पहले आप चलाइए उसको, फिर पिकिंग कीजिए उसका।
तो मतलब ये है कि आपको हो सकता है अच्छा उसमें रेट मिल सकता है। साथ में तेरह जीरो पैंतालीस भी कहीं किसान भाई देते हैं, तो तेरह जीरो पैंतालीस का बेनिफिट
हाँ, वो भी वही है, ग्रोथ प्रमोटर और क्वालिटी, फ्रूट क्वालिटी, क्योंकि उसमें भी पैंतालीस परसेंट पोटास रहता है और नाइट्रोजन जो रहता है वो ग्रोथ पे भी चलता है, ग्रोथ भी करवाता है उसमें।
मतलब उसमें पोटास। अच्छा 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 एक दो और जो है वाटर सॉल्युबल जैसे जीरो बावन चौंतीस या तेरह चालीस तेरह है, तो इनका उपयोग कैसे हमें करना चाहिए या करने की इसकी नीड है कि नहीं?
हाँ।
क्योंकि आपने बताया चौदह अड़तालीस दे दिया, जीरो जीरो पचास दे दिया, तो उसके बाद इन दो को देना चाहिए नहीं, क्योंकि काफ़ी प्रचलित वाटर सॉल्युबल है ये।
हाँ हाँ दे सकते हैं ना, उसका उसका भी प्रोडक्शन पे ही वर्क रहता है, जैसे हिस, अपने अपने हिसाब से ही डालते हैं।
मतलब पौधे के हिसाब से आप।
हाँ, पौधा के हिसाब से डालते हैं, कैसा फ्रूट लेना है, क्या करना है, उसके हिसाब से आप तेरह जीरो पैंतालीस भी कर सकते हैं, तेरह चालीस तेरह भी कर सकते हैं, जीरो वन चौंतीस भी कर सकते हैं।
हम्म।
ये प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करते हैं, ये भी प्रोडक्शन इंक्रीज़ करने वाले।
अच्छा, मतलब आपकी जो फ्रूटिंग है और जो फ्लावरिंग है उसको बढ़ाते हैं।
हाँ, फ्लावरिंग में कन्वर्ट करते हैं, फ्लावरिंग को फ्रूटिंग में कन्वर्ट करते हैं।
ज़्यादा अपने को फ्लावर चाहिए यदि तो अपन उसमें कौन सा केमिकल या वाटर सॉल्युबल यूज़ करना चाहिए?
केमिकल की अगर बात करें अपन तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का यूज़ कर सकते हैं, या फ्लावर के लिए आप बायोलॉजिकल पोटास का यूज़ कर सकते हैं।
ग्रोथ रेगुलेटर,
हाँ, बायोलॉजिकल पोटास अभी बहुत से उत्पाद आए हैं मार्केट में जो सर्ज टेक्नोलॉजीज काम करते हैं, मतलब प्लांट के अंदर जीन अपग्रेड करते हैं, जीन पे वर्क करता है।
बायोलॉजिकल पोटास। अच्छा, जीन। हम्म, तो मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि जो नए नए टेक्निकल्स आ रहे हैं जो फ्लावरिंग पे ही काम स्पेशल करते हैं। सो बहुत बहुत धन्यवाद विष्णु जी बिरला, जिन्होंने हमें मिर्ची की ग्रोथ के बारे में बहुत ही अहम जानकारी दी। मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ Agri School Farm के सारे व्यूवर्स की ओर से। सो दोस्तों, ऐसे ही वीडियो आप देखते रहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और नेक्स्ट वीडियो में और चर्चा करेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you very much. जय हिंद।